Labour law second से related कुछ इम्पॉर्टेंट solved MCQ की वीडियो है। चैनल पर आप नए आए हैं, सब्सक्राइब नहीं किए हैं कर लीजिए, video को लाइक करिए और अपने दोस्तों के बीच video को शेयर ज़रूर करें। तो चलिए क्वेश्चंस की शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन है, सामान्य रूप से किसी संस्था के कर्मचारियों को एक लेखा वर्ष में न्यूनतम कितना बोनस दिया जाता है? तो यहाँ पर आपका ए ऑप्शन सही होगा, वेतन का आठ दशमलव तीन तीन प्रतिशत। दूसरा क्वेश्चन है, बोनस भुगतान अधिनियम उन्नीस सौ पैंसठ को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो यहाँ पर आपका ए ऑप्शन सही होगा, दिवाली बोनस, दिवाली बोनस के नाम से जाना जाता है। तीसरा क्वेश्चन है कि बोनस के लिए पात्रता बोनस भुगतान अधिनियम उन्नीस सौ पैंसठ की किस धारा में वर्णित है? तो तीसरे में आपका यहाँ पर बी ऑप्शन सही होगा, धारा आठ। क्वेश्चन नंबर चार, बोनस भुगतान अधिनियम कब पारित हुआ? तो यहाँ पर आपका बी ऑप्शन सही होगा, उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर पाँच, बोनस भुगतान अधिनियम के उपबंधों के अनुसार हर कर्मकार अपने नियोजक से लेखा वर्ष में बोनस पाने का अधिकारी होगा जब, ऑप्शन है जब उसने लेखा वर्ष में तीन सौ साठ दिन कार्य किया हो, बी है जब उसने लेखा वर्ष में दो सौ चालीस दिन कार्य किया हो, सी है जब उसने लेखा वर्ष में एक सौ इक्कीस दिन कार्य किया हो, डी है जब उसने लेखा वर्ष में तीस दिन कार्य किया हो। पाँच में आपका डी ऑप्शन सही होगा, जब उसने लेखा वर्ष में तीस दिन कार्य किया हो। क्वेश्चन नंबर सिक्स, जुलाई उन्नीस सौ सत्रह में पहली बार किस संस्था या फैक्ट्री द्वारा बोनस दिया गया? चमड़ा उद्योग, सूती उद्योग, सूती वस्त्र उद्योग सॉरी ऊनी वस्त्र उद्योग और नेक्स्ट है प्लास्टिक उद्योग। तो सिक्स में आपका कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो यहाँ पर बी ऑप्शन सही होगा, सूती वस्त्र उद्योग, सूती वस्त्र उद्योग। सात नंबर, जुलाई उन्नीस सौ सत्रह में पहली बार दिए गए बोनस को किस उपनाम से जाना गया? ऑप्शन है प्रोत्साहन बोनस, बी है लाभ बोनस, सी है युद्ध बोनस और डी है शांति बोनस। सात में आपका सी ऑप्शन सही होगा, युद्ध बोनस।
क्वेश्चन नंबर आठ, उपलब्ध अधिशेष वर्ष संगणना के बारे में प्रावधान बोनस भुगतान अधिनियम उन्नीस सौ पैंसठ की किस धारा में किया गया है? तो आठ में आपका बी ऑप्शन सही होगा, धारा पाँच में। क्वेश्चन नंबर नौ, बोनस आयोग का गठन दिए गए विकल्पों में से किसके द्वारा किया गया? ऑप्शन है एम आर मेहर, बी है वी पी आदारकर, सी है एस एस मजूमदार, डी है जे पी माथुर। तो यहाँ पर ए ऑप्शन सही होगा, एम आर मेहर। दस नंबर, बोनस भुगतान अधिनियम उन्नीस सौ पैंसठ ऐसे कारखानों संस्थानों में लागू होगा जहां कर्मकारों की संख्या की न्यूनतम संख्या होगी। किसी लेखा वर्ष के दौरान बीस या बीस से अधिक, बी है किसी लेखा वर्ष के दौरान पचास या पचास से अधिक, सी है किसी लेखा वर्ष के दौरान सौ या सौ से अधिक, डी है किसी लेखा वर्ष के दौरान दो सौ या दो सौ से अधिक। कौन सा ऑप्शन सही होगा? ए ऑप्शन सही होगा, किसी लेखा वर्ष के दौरान बीस या बीस से अधिक। तो ऐसी वीडियोस देखने के लिए या लॉ और जीएस से रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के बीच वीडियो को ज़रूर शेयर करें। धन्यवाद।